राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस के अवसर पर माननीय प्रधानमंत्री का वर्चुअल माध्यम से कार्यक्रम आयोजित हुआ। वहीं जनपद Rampur में कार्यक्रम में माननीय प्रधानमंत्री ने कहा कि गाँव के विकास में सराहनीय कार्य करने वाली पंचायतों को सम्मानित किया गया। उन्होंने कहा कि गाँव व गरीब को उनके घर का कानूनी दस्तावेज देने वाली स्वामित्व योजना को पूरे देश में लागू किया गया है। इस योजना में अनेक लोगों को उनकी जमीन के दस्तावेज दिए गए हैं। स्वामित्व योजना गाँव गरीब के विकास व आत्मविश्वास को नई दिशा देने वाली है। कोरोना को फैलने से रोकने में पूर्व की भांति सभी लोग सामूहिक प्रयास करें। पिछले वर्ष की भांति इस वर्ष भी ज्यादा से ज्यादा लोगों का साथ लेकर कोरोना वायरस को फैलने से रोकने में सभी की भागीदारी होनी चाहिए। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत देश के हर गरीब को मई और जून माह में मुफ्त राशन मिलेगा। इसमें 80 करोड़ से ज्यादा देशवासियों को लाभ होगा। उन्होंने कहा कि जल जीवन मिशन जैसी अत्यंत महत्वपूर्ण योजना को पंचायतों के माध्यम से संचालित कराया जा रहा है। गाँव में गरीबों को पक्का घर देने की योजना के साथ साथ ग्राम की प्राथमिकता तय करने से जुड़े मामले में भी पंचायतों की अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका है। प्रधानमंत्री के वर्चुअल कार्यक्रम में जिलाधिकारी रविंद्र कुमार मंदार ने सम्मिलित होकर प्रधानमंत्री का संबोधन सुना। लालपुर अस्थायी पुल पर जाने के लिए बनी सड़क, अपर जिलाधिकारी प्रशासन ने किया सड़क का निरीक्षण। वहीं जनपद Rampur में लालपुर पुल के अस्थायी पुल पर जाने के लिए लोगों को धूल के गुब्बार से निजात मिल गई। इसके लिए लोक निर्माण विभाग की ओर से पहुँच मार्ग का कार्य करा दिया गया है। रात में पत्थर डालने का कार्य पूरा हो गया। अब पत्थर को काला करने का कार्य किया जाएगा, जिससे क्षेत्र के लोगों को आवागमन में काफी सहूलियत हुई है। कोसी नदी स्थित लालपुर के पास पुल का निर्माण होना है, लेकिन सेतु निगम को पुल निर्माण के लिए धनराशि पूरी नहीं मिल सकी है। ऐसे में ये काम अधर में लटका हुआ है। फिलहाल क्षेत्र के लोगों के आने जाने के लिए अस्थायी पुल बनाकर दे दिया जाता है। अस्थायी पुल तक पहुँचने के लिए कच्चे रास्ते से होकर गुजरना पड़ता है। इन दिनों तो इस रास्ते की हालत ऐसे है कि पूरे दिन धूल का गुब्बार रहता है। लिहाजा लोगों की इस समस्या को दूर करने के लिए जिलाधिकारी ने निर्देश दिए थे। जिलाधिकारी के निर्देश के बाद अस्थायी पुल तक जाने वाले कच्चे रास्ते पर पत्थर डालने का कार्य कराया गया। रोड रोलर से पत्थर को दबाया गया। अब इस पत्थर को काला किया जाएगा। अपर जिलाधिकारी प्रशासन जगदम्बा प्रसाद गुप्ता ने सड़क के निर्माण कार्य का जायजा लिया। अधिशासी अभियंता लोक के वर्मा ने बताया कि कार्य पूरा करा दिया गया है। एक दो दिन में पत्थर को काला किया जाएगा। इसके बाद सड़क की हालत और बेहतर हो जाएगी। जिलाधिकारी ने वर्चुअल माध्यम से मुख्य विकास अधिकारी, अपर जिलाधिकारी वित्त राजस्व, अपर जिलाधिकारी प्रशासन सहित अन्य अधिकारियों के साथ बैठक करके जनपद में कोविड के संक्रमण के दृष्टिगत प्रशासनिक तैयारियों के बारे में समीक्षा की। वहीं जनपद Rampur में जिलाधिकारी ने सभी उप जिलाधिकारियों को निर्देशित किया कि वे नगरीय एवं ग्रामीण क्षेत्रों में निगरानी समितियों की सक्रियता पर विशेष जोर दें। इसके लिए निगरानी समितियों की बैठक कराएँ तथा कोविड के संक्रमण पर प्रभावी रोकथाम के लिए निगरानी समितियों की भूमिका और भागीदारी के बारे में उन्हें अवगत कराएँ। नगर पालिका और नगर पंचायत क्षेत्रों में प्रत्येक वार्डवार कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग एवं प्रवासी मजदूरों के बारे में जानकारी एकत्रित कराई जाए तथा बाहर से आने वाले लोगों की कोविड की जाँच भी होनी चाहिए ताकि संक्रमित लोगों को ऑब्जर्वेशन में रखा जा सके तथा अन्य लोगों को संक्रमण से सुरक्षा भी प्रदान की जा सके। वहीं मुख्यमंत्री के स्तर से भी निगरानी समितियों की सक्रियता के बारे में नियमित मॉनिटरिंग की जा रही है। इसके लिए समितियों की सक्रियता में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए। शहरी क्षेत्रों में नगर पालिका एवं नगर पंचायतों द्वारा तथा ग्रामीण क्षेत्रों में पंचायतों के माध्यम से नियमित रूप से सैनिटाइजेशन एवं साफ सफाई का कार्य होना चाहिए तथा इन कार्यों की लगातार मॉनिटरिंग भी की जाए ताकि शासन द्वारा जारी दिशा निर्देशों के अनुसार व्यापक स्तर पर सैनिटाइजेशन एवं साफ सफाई सुरक्षित कराई जा सके। उन्होंने मुख्य विकास अधिकारी को निर्देशित किया कि वे ग्रामीण क्षेत्रों में बने कंटेनमेंट जोनों में सैनिटाइजेशन एवं कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग की नियमित रूप से मॉनिटरिंग कराएँ। सभी सरकारी कार्यालयों में कोविड के हेल्प डेस्क का संचालन अनिवार्य रूप से होना चाहिए ताकि कार्यालयों में आने वाले लोगों की स्क्रीनिंग हो सके तथा संदिग्ध लोगों की जाँच कराई जा सके। साफ सफाई व्यवस्था एवं सैनिटाइजेशन में लगे कार्मिकों के पास सुरक्षात्मक उपकरणों की पर्याप्त उपलब्धता होनी चाहिए। इसके लिए अपर जिलाधिकारी प्रशासन, प्रभारी अधिकारी, स्थानीय निकाय, नगर पालिका और नगर पंचायतों के अधिशासी अधिकारियों के साथ बैठक करके सफाई कर्मियों की वायरस के संक्रमण से बचाव के लिए जरूरी सभी सुरक्षात्मक उपकरणों की उपलब्धता सुनिश्चित कराएँ। कोरोना कर्फ्यू शुरू, चलेगा सफाई अभियान। वहीं जनपद Rampur में कोरोना कर्फ्यू शुरू हो गया है। इसको लेकर पुलिस व प्रशासन ने सभी तैयारियाँ पूरी कर ली हैं। प्रशासन की ओर से जिले भर में विशेष सफाई अभियान चलाया जाएगा, साथ ही फॉगिंग अभियान भी चलाया जाएगा। इसके साथ ही कोरोना कर्फ्यू का पालन कराने के लिए भी पुलिस तैयार है। इस दौरान आवश्यक सेवाएँ चालू रहेंगी। कोरोना समेत अन्य बीमारियों के संचार को रोकने के लिए शासन ने शुक्रवार की रात आठ बजे से सोमवार की सुबह सात बजे तक कोरोना कर्फ्यू की घोषणा की है। शासन के आदेश के बाद शासन की ओर से तीन दिन के कामकाज की रूपरेखा तैयार की गई। शासन के आदेश के बाद प्रशासन ने भी कोरोना कर्फ्यू के दौरान गाइडलाइन जारी कर दी है। इस गाइडलाइन के तहत कोरोना कर्फ्यू के दौरान सभी बाजारों, व्यावसायिक प्रतिष्ठानों, कार्यालय बंद रहेंगे। केवल आवश्यक सेवाओं को ही चालू रखा जाएगा। रोडवेज बसों का संचालन पचास फीसदी यात्रियों के साथ जारी रहेगा। इसके अलावा स्वास्थ्य विभाग द्वारा की जा रही स्क्रीनिंग का कार्य भी जारी रहेगा। इससे संबंधित कार्यालय खुले रहेंगे। ग्रामीण क्षेत्र की औद्योगिक इकाइयों में सोशल डिस्टेंसिंग के साथ कार्य किया जाएगा। अपर जिलाधिकारी प्रशासन जेपी गुप्ता की ओर से जारी की गई गाइडलाइन के अनुसार कोरोना कर्फ्यू का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया जाएगा। बताया कि कोरोना कर्फ्यू के दौरान जिले भर में विशेष सफाई अभियान चलाया जाएगा। इसके लिए निकायों व जिला पंचायत राज अधिकारी को निर्देशित कर दिया गया है। इस दौरान फॉगिंग भी कराई जाएगी। तीन दिन तक विशेष सफाई अभियान चलेगा। स्वच्छ पेयजल उपलब्ध कराने के भी निर्देश दिए गए हैं। टैंकों में क्लोरीन दवा डाले जाने को कहा गया है। बताया कि सभी एसडीएम को इस संबंध में निर्देश जारी कर दिए गए हैं कि वे लॉकडाउन के दौरान व्यवस्थाओं को पूरी तरह सुनिश्चित रखें।